पाकिस्तानी अवाम पाकिस्तानी शैकीन बहुत ज्यादा एक्साइटेड है इस सीरीज को लेकर तो आई उन्से बात करते हूं जानते हैं कितने एक्साइटेड है पाकिस्तानी शैकीन दा लोग गरमाना वाँ शैकीन दा लोग गरमाना वाँ पूरे एशियाज में जा चुके हैं वाँ दुबई, सिरिलंका, बंगलादेश, पाकिस्तान में भी हर में आई देखता हूं करते हैं जानते हैं देखते हैं इक्साइट आँ को और लुक्राश पाकिस्तान में आजड़ू अधे सपोर्ट करूँगा बंगलाजर को वेलकम करूँगा जो अच्छा कहलेगा पाकिस्टन जीते जीत कहलोगा आचा तो इतना मतलब क्यों और क्रिकट के बारे में इतना कैसे आप में चाज़तारी चीजह कर लेते यह जै lda पाकिस्तान की तरह पाकिस्तान की तरफ से बात कर सकते हैं पाकिस्तानी होने पर क्रिकर्ट फाइन हो जिसको पचास साल हो गया है दुनिया के मदानों में पाकिस्तान का पर्चम लिराते हुए और चाचा क्रिकर्ट को ये बात करते हुए काउं के सामने बड़ा फखर बसूद हो रहा है कि हमने इस वतन के लिए दुनिया बर का विजट किया और दुनिया को बताया कि एक अच्छा इंसान एक अच्छा पाकिस्तानी और एक अच्छा मुसल्मान कैसे होता है और मेरा मेसेज भी ये है कि अगर आपने पाकिस्तान को पर्जेंट करना है तो एक अच्छा इंसान एक अच्छे पाकिस्तानी और सबसे बढ़कर एक अच्छा मुसल्मान बनके बाकस्तान को पर्जेंट करें कल की मबारकी जीतो आज की इंसाहला दर्ला हमीद है कि पाकस्तान जीतेगा और इंसाहला हम दुनिया को बताने आए हैं के पाकस्तानी क稚 यांड़ा की सबसे बढ़कर जिन्दादिल, बहादर, पूरा मन और मेमानवाज टीम है पाकिस्तान सिदावा आपका नाम? अफाक क्या करते हो? ट्रिकेट खेलते हो जादा आपका नाम? अश्बल मेरा है मुहम्मद यहाँ में बच्छों क्या करने आई हो? जैसिसने कौन सी टीम को सपोर्ट कर रहे हैं? पाकिस्तान तो मंगला देश को नहीं कर रहे हैं सपोर्ट पाकिस्तान को ही कर रहे हैं पाकिस्तान के लिए कोई नगमा बगा रहे हैं या कुछ सुनाएं दिल दिल पाकिस्तान दिल आप सना आप सना आप सना और आसमा इनके सिवा जाना कहां बढ़ती रहे ये रोशनी चलता रहे ये कारवार दिल दिल पाकिस्तान जा जा पाकिस्तान जा पाकिस्तान जा पाकिस्तान. अलेकुंसलाम क्या रहे बैजयान कैसे हैं जी बैजयान हम यह मत्या किसे हैं पाकिस्तान के मैच हो रहे माशलाही इंटरनेशनल क्रिकेट जिए 2009 के वालू यह बड़ा मदा आरे माशलाही थैंक यू बढ़े मच बहुत आप से बात करते हैं जी पर समने इसे बात की बचों से अलेकुंसलाम आपका नाव शहरियार विलाल एहमद आजे वापी सामने आप अफ्जल मानुलाह अच्छा यार क्या कर रहे हो यहां पर क्या लोग आए में क्यों आए में दर असल यह पाकिसन का मैच हो रहा है सेक्टी 20 उसके लिए दिर हम आये हैं क्रिकेट जो है बहुत स हमारी जो बाकी टीम है ऑस्ट्रेलिया इंग्लें इंडिया वगरा भी मारे विजट करें और मैच इस देखें अच्छा क्या लगता है अज का मुकाबला सख्त होगा क्योंके कल बाबराजम जो था वो जीरो पर आउट हो गया और मारी उसे बहुत उमीद्य थी आज उसे से आज उमीद है कि वह आज सेंचली बनाएगा वकिस्तान को अमजे श्पोर्ट करेंगा अभिस्तिति हैगे लेकि आज मैच करें ने जीद गा लाइफ मैच ने में लगानरे बागाये चाहते मिव कंसे स्वारसनहे जीदेर nah वित इनला पांस bist метis हो शे लिएक उद लिए उग वाट उन तो संपने ने से बात की, बहुत ही पॉसिवलित ने बात की और बताया के कौन से नहीं मैं जितेगी और कौन से नहीं किन से उनको मीद दे हैं तो आएए और लोग आंन से घटे आं बात मैं निए या व इन से करें में ? आप ऐसी करूगा मैं तो जॉब करता हूं और यह मेरी वाइफ है पाकिसान के करने है जाहिए पाकिसानी है मुविब बतन है तो इंशाला पाकिसान कोई स्पोर्ट करेंगे करने करने के लिए आपको किस प्लेयर से जादा उमीद है जो फाइटिंग नजर आएगी दोनों टीमों की तरह से नहीं वन साइडिन होगा तो मैच का मज़ा भी खराब होजेगा तो अब क्या कहेंगे पाकिसान के लिए यह कहेंगे कि जिस तरह यह पाकिसान पाकिसान में क्रिकट बहाल हुए इंटरनेशनल क्रिकट तो बड़ी खुशी की बात है रों के बहाल हुए तो इंशाला इसी आप किस के लिए मैषिज ब आप सांद किसान के लिए मैसिज जीज कथा यह क्या मैडिस्टान में जिंदा म्य पाकिस्तान कोई वाल मिल्षा अपसे बाते हें अग्सप simplemente साप्सवार्ट दो बनाव कोने करें से बंभे लिए अब टेयन को पाकिस्टान को बंभाल वाल कि fam do本 करें तो बंड डेयर को कौहन सब्सक्रत करेगा बाकिसारी अभु स्वेसरों ग्लाटी जा तो प्यार होते हैं आप हम इतनी दूर से आए हैं तो बाबर आजम से कल तो आए थोट्सों के नहीं उमीदें पूरी हो से कि आज होंगी पूरी बात है और अगर वान साइडिट मैच हो गया तो पाकिस्तानी जीत गया तो फिर तो सीरीज हमारी हो गई अगर बारिश हो गी तो नहीं होती है वह वह आदर देख आया हम और आपके सामनी है यह है लेकिन फोग हो सकती लेकिन भाष्णी ओसक्ता फोर इसमपल अगर हो जीदे टूटेंगी याने झाले ठीक है थेंग कि बहुत इछल लका आपसे बात करने पाकिस्तान जीतेगा तो इंशाला ट्रीट ही ट्रीट है उमीदे किसे ज्यादा उमीदे नेक्स पहले मैच में भी बाबर आजम से थी लेकिन उन्फॉर्चनेटली वो आउट हो गए तो निक हो गया उनका तो इंशालला आज वो 50 प्लस स्कूर करेंगे उन्शालला पाकिस्तान को जिताएंगे कि मैच जीतना लाजमी हमाई लिए गर हम एक भी मैच रहेंगे तो हम नमबर वन की पॉजीशन से निचे आजेंगे तो इस वज़े से इंशालला बंगलादेश को क्लीन स्वीप करेंगे इंशालला अपी इंशालला इन्शालला अकर मतलब वन साइड़ मैच हो गया तो आज आज़ेश भी फाइट करेगा आज की मैच में क्योंकि अगर वहारेगा तो वह सीरीज हार जाएंगे यह मैच रहेगा तो इंशालला इसी होती रहेगी पाकिस्तान जीतेगा और इंशालला लहोर कलंदर भी जीतेगा इस दफार ठीकत हैं क्यों बहुत अच्छा लगा आप सबदाब